जय जीवदानी। Beauty with Astrology के फाउंडर मैं kamini khanna आप सभी समझदार श्रोताओं के साथ एक बार फिर साप्ताहिक राशिफल का ब्यौरा लेकर हाजिर हूँ। इस साप्ताहिक राशिफल तारीख 15 जनवरी 2023 से लेकर तारीख 22 जनवरी 2023 तक का है। इस सप्ताह में होने वाली मुख्य घटनाओं का मैं आपको विवरण दूं। उन सबसे पहले आपसे नम्र निवेदन कर दूं कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये YouTube channel YouTube slash beauty with astrology. जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉपअप होकर ऊपर बेल बटन आएगा और उसे क्लिक करते ही मेरे चैनल की सभी जानकारियाँ आप तक सबसे पहले पहुँचती रहेंगी। अब हम फेसबुक पर भी उतना ही एक्टिव हैं Beauty with Astrology के पेज को लेकर और इंस्टाग्राम पर भी। मैं जो राशिफल बताती हूँ वो लग्न के अनुसार है और जिन लोगों को कंसल्टेंसी चाहिए उनके लिए मैंने WhatsApp नंबर दिया हुआ है। तो आइए चलिए जानते हैं इस सप्ताह में होने वाली घटनाओं का विवरण। तारीख 15 जनवरी को चंद्रमा तुला राशि में है और मकर संक्रांति है। इस दिन पुण्यकाल उसका सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक रहेगा। स्नान दान आदि का अवसर आप चावल और मूंग की छिलके वाली दाल की खिचड़ी या कच्चा चावल दाल, साथ में सवा किलो गेहूं और काले तिल, सफ़ेद तिल और गुड़ का दान कर सकते हैं, या फ्रूट्स वगैरह, मौसमी फ्रूट्स वगैरह आप दान कर सकते हैं, जैसा आपका दिल करे। 16 तारीख को करी दिन है, किंक्रांत है। 17 तारीख को शनि कुंभ राशि में शाम छः बज के एक मिनट पर प्रवेश कर जाएंगे। 18 तारीख को षट तिला एकादशी है और इसी दिन बुध मार्गी हो जाएंगे शाम छः बज के तिरतालीस मिनट पर। 19 तारीख को मासिक प्रदोष है। बच्चों की भलाई के लिए माता पिता ये व्रत रखते हैं। 20 तारीख को मासिक शिवरात्रि है। मेरु त्रयोदशी है। चतुर्दशी तिथि का क्षय हो रहा है और इसी दिन अमावस्या प्रारंभ हो जाएगी उत्तर रात्रि छः बज के सत्रह मिनट, मतलब आप दूसरे दिन की सुबह ही पकड़ सकते हैं, 21 तारीख की सुबह छः बज के सत्रह मिनट पर। 21 तारीख को ही दर्श अमावस्या मानी जाएगी और अमावस्या समाप्ति उत्तर रात्रि दो बज के तेईस मिनट पर होने वाली है। 22 तारीख को शुक्र कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे दोपहर तीन बज के चौपन मिनट पर। हर्षल मार्गी हो जाएंगे और माघ मास का आरंभ हो जाएगा। इस सप्ताह में काफी ग्रहों की उलाढाल है। एक तो हम शनि के कुंभ राशि में प्रवेश करने का विवरण आपको दे चुके हैं। मंगल के मार्गी होने का भी आपको विवरण मिल चुका है। सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने का भी मेष से लेकर मीन राशि पर क्या असर होगा इसका विवरण मिल चुका है।
शुक्र कुंभ में जाएंगे, उसका विवरण मैं आपको बाद में दूंगी और बुध मार्गी हैं उस हिसाब से अभी मैं आपको मेष से लेकर मीन राशि पर क्या असर हो रहा है, सभी ग्रहों के गोचर का, गोचर के सभी ग्रहों का अभी बताती हूँ। क्योंकि शनि मूव कर जाएंगे आगे कुंभ राशि में, इसलिए शनि के घर में चंद्रमा मकर में भी जाएंगे तो कुछ खासा फर्क नहीं पड़ेगा इस सप्ताह में। मेष राशि, मेष राशि के लिए आपके लग्न में राहु जस के तस बने हुए हैं, लेकिन अब आपके लग्न के मालिक की स्थिति अच्छी हो गई है, मार्गी हो गए, आपका उत्साह लौटा, तबीयत अच्छी हुई, नौकरी के आवेदन खुले, पर्सनालिटी में कॉन्फिडेंस आया और ज़मीन जायदाद से रिलेटेड काम, तरह तरह के ओहदों से रिलेटेड काम, पुलिसकर्मी या आप आर्मी में हैं, डॉक्टर हैं, सर्जन हैं तो भी काम हो सकते हैं। अब बात करते हैं आपके चंद्रमा की मूवमेंट की, तो चंद्रमा, चंद्रमा की मूवमेंट ठीक ठाक है, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा तो ये नहीं दे सकती सिवाय इसके कि जब धनु में चंद्रमा होंगे उस दिन आपको इसका विशेष फ़ायदा मिलेगा। और धनु में चंद्रमा 19 से लेकर 21 तक ढाई दिन रहेंगे तो आप फ़ायदा उठा सकते हैं इसका कामकाज के लिए। अभी फ़िलहाल शनि महाराज मूव कर गए हैं और उसका मेष से लेकर मीन राशि पर क्या असर है वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देती हूँ, उस वीडियो को ज़रूर देखें, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है वो। ये भी याद रहे कि शनि कुंभ राशि में बैठ के आपको तरह तरह के लाभ देते हैं, केसेस और विवाद से बचाते हैं और गुरु द्वादश में बैठ के प्रेम संबंध अच्छे करते हैं, खर्चे कंट्रोल में करते हैं, विदेश रिलेटेड काम बनाते हैं। सूर्य के मकर राशि में प्रवेश कर जाने से आपके नौकरी पेशा लोगों के काम बन जाएंगे, आपके कई सारे सरकारी दरबारी काम भी बनेंगे, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ या भाग दौड़ हो सकती है। पिता की तबीयत का ध्यान रखना पड़ेगा। शुक्र की स्थिति ऐसी है कि अब आपके काम मीडिया और आर्ट से रिलेटेड भी बनते नजर आते हैं मुझे, और आप कोई खूबसूरती से रिलेटेड काम करते हैं, रुई से, कपड़े से रिलेटेड काम करते हैं तो भी हो जाएंगे। बुध की स्थिति धनु में स्थिर है, इस कारण आपकी यात्राओं में खूब लाभ है, पराक्रम उत्साह बढ़ा हुआ है, छोटे भाई बहनों को फायदा है। वृषभ राशि, लग्नेश शुक्र अब अच्छी अवस्था में जा रहे हैं, अष्टम भाव से निकल रहे हैं। जब इस सप्ताह के अंत में वो कुंभ में जाएंगे तो आपको कई सारे फायदे देंगे, जिसका वीडियो आपको मिलेगा। अभी फ़िलहाल इतना बता दूं कि तबीयत अच्छी हो जाती है आपकी उसके बाद, और आपके सारे काम बनना शुरू हो जाते हैं।
सूर्य के मकर राशि में प्रवेश से भी आपके सरकारी दरबारी काम बनते नजर आते हैं मुझे। प्रॉपर्टी वगैरह से रिलेटेड जिसमें माँ का भी सहयोग रहेगा, छिटपुट काम बनेंगे। शनि के कुंभ राशि में प्रवेश से अब आपके कुछ ऐसे काम बनेंगे जिसमें मीडिया, आर्ट, नेतागिरी, अभिनेतागिरी शामिल हो, काले पर्दे पर काम करते हो, लोहा, लकड़ी, पेट्रोल, संगमरमर, खनिज पदार्थ, पत्थर, इन सब चीज़ों का काम करते हो तो खूब फायदा होगा। गुरु आपके लिए निरंतर कार्यरत है धन लाने के लिए और केसेस और विवाद से मुक्ति दिलाता है। राहु प्रेम संबंधों में विघटन अभी कर ही रहे थे मंगल के घर में बैठ के कि मंगल मार्गी हो गए और आपकी प्रेम संबंधों की स्थिति अच्छी हुई और साथ साथ आपके विवाहित जीवन की स्थिति भी अच्छी हुई अगर प्रेम संबंध नहीं है तो। धन की व्यवस्था बुध देख रहे हैं संचित करने के लिए, लेकिन आपको त्वचा से रिलेटेड या किडनी से रिलेटेड या नाक कान हाथ से रिलेटेड सर्दी जुकाम कुछ है तो डॉक्टरी चेकअप कराएं। मानसिक परेशानी है तो बुध के उपाय अपनाएं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देती हूँ। मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए आपके लग्नेश बुध सामने बैठ के आपको निरंतर देखते जाते हैं। आपका काम बहुत परफेक्ट हो रहा है, आप काम के लिए आगे बढ़ गए हैं। आपके ऐसे काम जिसमें आप चाहते थे कि आपकी पर्सनालिटी एनहांस हो जाए और मीडिया से रिलेटेड, आर्ट से रिलेटेड काम करें तो बहुत हिम्मत हौसला आया हुआ है आप में। आपके विवाहित जीवन के साथी का कम है आपको सपोर्ट, फिर भी आप काफ़ी काम कर रहे हैं। अभी धन की व्यवस्था भी खुलेगी, मंगल मार्गी हो गए तो आप ये समझ लीजिए कि जो रुक रुक के धन राहु दे रहा था फोर्स में देगा, क्योंकि अब मंगल का सपोर्ट है उससे और आपके केसेस विवाद भी सुलटेंगे। शनि के कुंभ में जाने से आपकी ढैया खत्म होती है और जान छूटती है आपकी कई सारी प्रॉब्लम से, अपमान होना, तबीयत खराब होना, बेचैनी होना, गैस अटैक्स, एसिडिटी, कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स घर परिवार से लेकर बेइज्जती होना, ये सब खत्म होगा अब और भाग्योदयकारी संदेश आएंगे, कामकाज बढ़ेंगे आपके। शुक्र की स्थिति अभी अच्छी है और अष्टम भाव में जाके भी आपको फायदा ही देंगे, नुकसान नहीं देंगे। माइंड सही चलेगा और डिसीजन सही होंगे बच्चों के, आपके ज्ञान, पढ़ाई वगैरह के लिए। सूर्य मकर में जाएंगे तो थोड़ा हड्डी से रिलेटेड और अर्थराइटिस, स्लिप डिस्क या आप कह सकते हैं नाक कान या आप कह सकते हैं आंखें, दांत, स्पाइन, खोपड़ी, स्कल जिसे कहते हैं हम, इनसे रिलेटेड कोई चोट है, समस्या है तो उससे बचें। सरकारी दरबारी कामों को संभल कर करें, अपने पेपर संभाल के रखें, नुकसान ना करें। कर्क राशि, कर्क राशि वालों के लिए चंद्रमा की मूवमेंट, आपके लग्नेश की मूवमेंट ठीक ठाक है इस सप्ताह में, तो आपको कई सारे फायदे हो सकते हैं। ये भी समझिए कि अब मंगल भी अच्छी स्थिति में आ गए हैं तो आपके काम भी खुलेंगे। आपका दिमाग थोड़ा सा गुस्सेबाज हो जाएगा, उस, उसको बचाइए और साथ साथ अपने अध्ययन पढ़ाई वगैरह के लिए भी आगे बढ़िए। आपके लिए कुछ ऐसे काम जिसमें आप नौकरी पेशा वगैरह के लिए आवेदन डाले हैं या इंक्रीमेंट चाहते हैं तो वो भी होने वाले हैं अभी। और आपके कुछ काम अटके हुए थे तो वो गुरु कराने में सक्षम हैं और साथ साथ आपको नई नई ऑफर्स लाके खड़ी करके दे रहा है। एक बात है कि शनि की ढैया लग रही है आपको, लेकिन फिर भी शनि जो सन्मुख बैठे थे और आपको देखे जा रहे थे, निरंतर आप ज़िद्दी हो रहे थे, परेशान हो रहे थे, अब स्थिति पलटेगी और आपकी ज़िद हटेगी, आपकी तबीयत अच्छी होगी, आप काम पे लगेंगे, अपना होश आएगा आपको। माता पक्ष की तबीयत संभालना ज़रूरी रहेगा और पिता के साथ अनबन ना करना भी ज़रूरी रहेगा, उनकी भी तबीयत का ध्यान रखें। सिंह राशि, सिंह राशि के लिए आपके जो लग्नेश हैं सूर्य, वो जाकर बैठेंगे षष्ठ में, जो कि एक अच्छी स्थिति होगी और आपको कई सारे फायदे देंगे। वो आपके कई सारे फायदे आपको लोन से रिलेटेड, मामा पक्ष से, तबीयत से रिलेटेड भी मिलेंगे। लेकिन तबीयत फिर भी मैं कहूँगी कि थोड़ा सा ध्यान से रहें। अभी जो पंचम भाव का स्वामी है गुरु, वो अष्टम में बैठा है, तो सोचते तो सही हैं लेकिन ज़्यादा सोचते हैं, थकते हैं और बीमार होते हैं। इससे बचे। अपनी गर्दन, गुदा, नीचे के पैर, नितंब, हिप्स, इन सब की कोई प्रॉब्लम है तो ध्यान से रहें। आपके लिए सूर्य की स्थिति जो है वो आपको इस महीने में काफ़ी फ़ायदा दे सकती है और मंगल भी फ़ायदा दे सकता है। जो नए नए कार्य आपको ऑफर हुए हैं वो ले लीजिए और कार्यान्वित कर दीजिए। बुध भी निरंतर धन लाने का काम करता है और एकंदरित धन संचित भी हो जाता है। बुद्धिमानी से आप काम करते हैं, अध्ययन पढ़ाई भी ठीक चलती है और आपके बच्चों का भी यही हाल है। शुक्र की स्थिति के कारण अब पहले से ज़्यादा आप कामों में थोड़ा सा गलतियां कर सकते हैं, तो वो बच बचा के। हालांकि शुक्र काल पुरुष की कुंडली के हिसाब से षष्ठ स्थान पे नीच के हो जाते हैं, इसलिए आपको थोड़ा सा अपने लोन्स लेते समय भी सोचना है कि कुछ गलत लोगों से हाथ ना जोड़े और कुछ गलत व्यवहार ना करें। अभी जो केतु बैठा है तृतीय स्थान पे, धार्मिक स्थल की यात्राओं में वो आपको आनंद दे रहा है और भाग्य में बैठा राहु आपके काम निरंतर रोके जा रहा था, जो अब मंगल ने खोल दिए हैं। कन्या राशि, कन्या राशि के लिए आपके लग्नेश बुध जाकर स्थिर हो गए चतुर्थ भाव में, जो कि बहुत मज़ेदार स्थिति तो नहीं, लेकिन उनकी दृष्टि से आपके काम बनते हैं सारे। कोई खेती से रिलेटेड काम आप करते हैं, कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें अंक गणित, भाषा या बोलना चालना, काउंसलिंग, कंसल्टेशन, सिंगिंग वगैरह शामिल हो, उसमें आपको फ़ायदा होता है। नौकरी पेशा लोग जो हैं उनको फ़ायदा होता है।
इस सप्ताह में चंद्रमा की मूवमेंट से भी आपको फायदा होगा और याद रखें कि आपको इस सप्ताह में शुक्र के मकर राशि में आने से भी फायदा होगा और अब दिमाग को थोड़ा सा आनंद लेने की आदत होगी, मज़ा लेने की आदत होगी, काम मज़ा ले लेके करेंगे, भाग्यवर्धक संदेश आएंगे, एंजॉयमेंट होगी और कई सारे ऑफर्स आपके बनते नजर आते हैं मंगल और शुक्र के वजह से। सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे तो थोड़ी बेचैनी माइंड को होगी और इस बेचैनी से बचने के लिए आप हरे कृष्णा के जाप या शिव जी को काले तिल चढ़ा सकते हैं। याद रहे इस महीने में आपको सूर्य को जल नहीं चढ़ाना है। अब गुरु जो बैठे हैं सप्तम में, वो शादी और वर वधू के चयन के लिए आपको उद्यत करते हैं और यही काम आपको तुरंत कर लेना चाहिए। अच्छा योग आया हुआ है। और जो राहु बैठे हैं अष्टम में, वो आपको आगाह करते हैं कि गलत खान पान और गलत आदतों की वजह से आपकी तबीयत खराब ना हो। तुला राशि, तुला राशि के लिए आपके लग्नेश शुक्र जो हैं वो जाकर बैठेंगे चतुर्थ में, जो कि एक अजीब सी स्थिति होगी, लेकिन ये भी समझ लीजिए कि घर में रेनोवेशन होगी, खूबसूरत दिखेगा घर, माता से पैसे मिलेंगे, खूब सपोर्ट मिलेगा, अपने हेल्पर्स का वाहन आ सकता है, तो उसको इतना बुरा नहीं कह सकते आप। और शुक्र की दृष्टि के कारण आप कुछ न कुछ पैसा पाएंगे अपने स्पेकुलेशन से भी। याद रखें शनि आपके माइंड को सही करेगा और सही डिसीजन, बच्चों से रिलेटेड कई सारी परेशानियां दूर, बच्चों से रिलेटेड कई सारे डिसीजंस हो जाएंगे, आपके वीज़ा वगैरह लग जाएंगे, पढ़ाई अध्ययन के लिए आप आगे बढ़ सकते हैं। और जो मंगल मार्गी हो गए उससे अब आपके व्यवसायिक पार्टनर और वैवाहिक जीवन के पार्टनर के साथ जो अनबन थी वो ख़त्म होने जा रही है। यही हाल बुध करते हैं आपका, और बुध सप्तम भाव से देखकर भाग्य को नए नए ऑफर्स देते हैं। उत्साह उमंग में तो कमी है, लेकिन फिर भी ऑफर्स देख के ललचाते हैं आप और काम लेते हैं, जो कि एक अच्छी स्थिति है। और आप जो हैं फिर भी अपने कई सारे ऐसे काम ले लीजिए जो खेती वगैरह से रिलेटेड, बुध से रिलेटेड, ग्रीनरी से रिलेटेड, कोई नौकरी ओहदे से रिलेटेड, बोलने चालने से रिलेटेड हैं, उन्हें स्वीकार कीजिए। सूर्य के मकर राशि में प्रवेश के कारण आप हो सकते हैं बेचैन अपने विवाद और केसेस को लेकर, तो लिप्त ना हो ज़्यादा, और जो धन आ रहा है उसको आने दीजिए शांति से, बिल्कुल मना ना कीजिए क्योंकि नुकसान होगा नहीं तो। हार्ट से रिलेटेड संबंधित जिनको परेशानियां हैं वो भी संभल के चलें।
वृश्चिक राशि, आपके लग्नेश मंगल हो गए मार्गी, बधाइयाँ जी बधाइयाँ। आपके लिए कई सारे काम अब लोन से रिलेटेड भी खुलेंगे, शत्रुघ्नता योग बनेगा, तबीयत अच्छी होगी, पर्सनालिटी में निखार होगा, पराक्रम बढ़ेगा, उत्साह बढ़ेगा। बुध के कारण भी तबीयत अच्छी होगी, लेकिन आपके संचित धन में बनने में थोड़ी सी दिक्कतें हैं। हालांकि कमा तो ठीक से रहे हैं, लेकिन वो धन जो है जितना आ रहा है उतना जा रहा है, परिवार पर संचित नहीं हो रहा। अब शनि तृतीय से मूव होकर चतुर्थ में आए, शश योग तो बनाए लेकिन ढैया लगा दी। अब ढैया तो लगाई तो उससे आपको थोड़ा सा अपने काम का, नौकरी को छोड़ना नहीं है, तबीयत को अच्छा रखना है, निरंतर माँ की तबीयत का ध्यान रखना है, अनबन नहीं करनी। जिनकी शादियाँ हो रही हैं उनको बिल्कुल भी बेचैनी नहीं करनी है, वर वधू का चयन ठीक से करना है और छोड़ना नहीं है, बात बनानी है, बात बिगाड़नी नहीं है, क्योंकि प्रेम संबंध बिगड़ सकते हैं केतु के रहते। इसलिए जिनकी शादी नहीं हुई और वो प्रेम संबंधों में है तो प्रेम संबंधों में भी संभल कर चलें। विदेश रिलेटेड कारोबार अभी उतने जमे नहीं, लेकिन शुक्र के कुंभ में आते ही जमना शुरू हो जाएंगे और आपके खर्चों पर भी कंट्रोल आ जाएगा। इसके अलावा भी आपसे एक बात कह दूं मैं कि आपके जो दशमेश हैं सूर्य, वो आपके तृतीय भाव में आने वाले हैं और आपका कामकाज बढ़ाने के लिए आप खूब मेहनत करेंगे, हिम्मत करेंगे, पिता का सहयोग होगा, छोटे भाई बहनों का भी सहयोग आपको पूर्ण रूप से मिल सकता है। धनु राशि, लग्नेश गुरु एक अच्छी अवस्था में है, लेकिन आपको घर ही बिठा दिया था जो शनि ने अब उठा दिया है। उठिए, काम करिए, हिम्मत करिए, परिश्रम करिए। मौज मस्ती के दिन गए, आराम करने के दिन गए, तबीयत खराब होने के दिन गए। बस सोच को सही रखिए। सोच गलत होगी, डिसीजन गलत होंगे, प्रेम संबंध गलत होंगे, विद्या नहीं करोगे, अध्ययन नहीं अर्जित करोगे तो सब गड़बड़ होने वाला है। इसलिए जो मंगल मार्गी हुए उसका फायदा उठाते हुए हनुमान जी और गणेश जी की आराधना करो ताकि आपके डिसीजन सही हो जाए। इस सप्ताह चंद्र की मूवमेंट अच्छी है, इसलिए आपको ये चंद्रमा फायदा ही देगा। लेकिन आप बार-बार चंद्रमा के मकर राशि में आने के बाद उदास होते हैं, इसलिए आपसे मेरी विनती है कि आप शिव जी की पूजा शुरू करें, शिव जी को काले तिल चढ़ाएं, जिससे राहु की भी व्यवस्था होती रहेगी। अभी शुक्र की स्थिति के कारण आपके धन की पूर्ण व्यवस्था बनेगी। लाभ का स्वामी धन भाव में आपको पैसे देगा और साथ में आ जाएगा सूर्य, तो वो फिर आपके सरकारी दरबारी कामों में, नौकरी में, बिजनेस में पैसे इन्वेस्ट करने के लिए आपको उद्यत करेगा, जो कि नहीं करना है। शनि के तृतीय भाव में आपका बहुत अच्छा असर है जो आपको देखना चाहिए। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देती हूँ, शनि का वीडियो दिया है मैंने आप सबको।
मकर राशि, मकर राशि के लिए लग्न में आने वाले हैं सूर्य, जो कि नहीं सुहाएंगे, बेचैनी होगी, कामकाज सरकारी दरबारी में भाग दौड़ हो सकती है, पेपरों के लिए भाग दौड़ हो सकती है, केसेस विवाद हो सकते हैं। इन सब से बचने के लिए आप जो हैं आप महामृत्युंजय के जाप कर सकते हैं या सनलाइट में बैठकर महामृत्युंजय के जाप करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। अभी वैसे दिमाग खूब चल रहा है और घर परिवार की सुरक्षा भी करने की सोच रहे हैं, जो राहु ने बिगाड़ी थी, और आपके जो पैसों की भी व्यवस्था है वो भी अब आप खूब बनाएंगे। अब वैसे आपके विरोधियों को भी पहचान रहे हैं आप, और लोन्स वगैरह जो आपके नहीं निकल रहे थे किसी कारणवश, तो वो लगाई बुझाई के कारण वो भी निकलेंगे। तबीयत को विशेष संभालना पड़ेगा, हड्डी, स्कल, दांत, आंख, स्पाइन, इन सब चीज़ों से रिलेटेड, हार्ट से रिलेटेड कोई समस्या है, आत्मिक दुख है, डिप्रेशन है, तो उससे भी बचिए आप, क्योंकि सूर्य लग्न में आएंगे तो ऐसी स्थिति पैदा हो सकती है। शनि के द्वितीय भाव में आने से धन का संचित होना निश्चित है और साथ साथ आपके पैसे जो संचित करना चाहते थे वो भी संचित होना शुरू हो जाएंगे। वेस्ट नहीं करेंगे आप, लेकिन अच्छी जगह जहां खर्च करना है वहां ज़रूर करेंगे। आपके कई सारे काम जो हैं गुरु भी बनाते हैं जो कि निगड़ित हैं विदेश से रिलेटेड, तो विदेश रिलेटेड आपके कोई काम है तो उन्हें फटाफट बना लीजिए 23 अप्रैल तक। आपके कई सारे काम जिसमें आपके प्रेम संबंध शामिल हैं तो उससे भी फ़ायदा मिलेगा और खर्चों पर कंट्रोल भी है इन दिनों। कुंभ राशि, कुंभ राशि के लिए आपके लग्न में आने वाले हैं शनि, बहुत ही बढ़िया स्थिति 30 साल बाद, लेकिन आपकी साढ़े साती भी हृदय पर लगेगी तो तबीयत को संभालना पड़ेगा। कुंभ लग्न के लिए बहुत अच्छा समय है। अभी फिलहाल धन भी संचित हो रहा है, परिवार में भी अच्छी स्थिति है, कामकाज के मौके भी मिल रहे हैं, विदेशों से भी काम आ रहा है, आपके काम इधर भी बन रहे हैं और पर्सनालिटी में भी हो जाए। लेकिन अगर लग्न के अलावा कुंभ राशि वाले हैं तो कुंभ राशि वालों आपको महामृत्युंजय के जाप करने चाहिए, शिव जी के मंदिर को भेंट करनी चाहिए और आप महाकाली के भी मंदिर जाते रहें तो अच्छा है। शुक्र की स्थिति के कारण आप विदेश रिलेटेड काम भी संभलेंगे, प्रेम संबंध भी संभलेंगे और कई सारे खर्चे जो आप करना चाहते थे एंजॉयमेंट के लिए वो होने वाले हैं और सूर्य इनमें बेचैनी भी ला सकता है, इसलिए संभल के। अब आप ये देख लीजिए कि बुध निरंतर आपको मानसिक स्थिरता देता है, मानसिक रूप से आप शांत रहते हैं और आपकी डिसीजन सही हो जाते हैं। कई ऐसे काम जिसमें आप चाहते थे कि बच्चे शामिल हों वो साथ आ जाते हैं और आपका कामकाज बढ़ता है। परिश्रम बढ़ता है, मित्रता से लाभ होता है और कई काम जो आप जाके धार्मिक यात्राओं में पटाना चाहते थे, आपको लगता था कि कुछ धार्मिक यात्राएं करनी है तो वो भी हो रहे हैं। अभी दशम भाव का स्वामी मंगल भी मार्गी होकर लैंड्स, प्रॉपर्टी, इन सब चीज़ों से रिलेटेड, नौकरी से रिलेटेड, कोई आप आर्मी में ऑफिसर हैं, कोई आप नौकरी पेशा हैं, आवेदन भरा है इंक्रीमेंट के लिए, वो भी सब काम हो सकता है आपका। पुलिसकर्मी हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, वो भी काम आपके हो सकते हैं। राहु जो अभी काम ला के देगा वो अच्छा होगा, उसको मना मत करिएगा। मीडिया से रिलेटेड आगे चल के आपको वो फायदा देगा। मीन राशि, मीन राशि के लिए लग्न में बैठा गुरु काफ़ी है आपकी व्यवस्था करने के लिए। इधर उधर देश विदेश घूम रहे हैं आप, काफ़ी कुछ अच्छा हो रहा है आपके साथ में। अब विदेशों में काम करने की इच्छा है आपकी, वो भी हो जाएगा। और प्रेम संबंध आपके प्रगाढ़ होंगे, आपके खर्चे भी कंट्रोल में आएंगे और आपका भाग्योदय हो जाएगा। जैसी मंगल की स्थिति है, कई सारे काम पैसों से रिलेटेड जो संचित होने से अटक गए थे, इधर उधर खुर्द पुर्द हो रहे थे, परिवार से अनबन थी, वो भी अब कम होगी और पहले से ज़्यादा आश्वस्त होंगे आप अपने धन और परिवार को लेकर। अभी दशम में बुध बैठकर व्यवसाय भी सुझाते हैं, घर की व्यवस्था भी सुझाते हैं, माँ की तबीयत अच्छी होती है और इस सप्ताह में चंद्रमा का मूवमेंट आपको ठीक ठाक जाता है। शेयर मार्केट, लॉटरी और स्पेकुलेशंस वगैरह करने में थोड़ा सा ध्यान से करें। अष्टम में बैठा केतु आपको आगाह करता है कि तबीयत को संभालें, फोड़ा फुंसी, रसोई और हर प्रकार के अ, क्या कहते हैं विषैले पदार्थ से बचना और साथ साथ में खाना पीना सही करना, बाहर का ना खाना और साथ साथ में अगर आपको कोई ब्लड से रिलेटेड समस्या है तो भी संभल के चलना चाहिए। आपके कामकाज में वृद्धि होने वाली है, उसके लिए सजग रहिए। और आपके विवाहित जीवन के संबंधों से आपको सपोर्ट तो है, लेकिन आप खुश नहीं उन संबंधों से, ये भी बात उतनी ही सत्य है। अपने मानसिक और बच्चों के मानसिक स्तर की शांति के लिए निरंतर शिव जी की आराधना करना, शिव जी को जल चढ़ाना और शिव जी के मंदिर जाना आपके लिए बहुत उचित रहेगा। मैं kamini khanna बता रही थी मेष से लेकर मीन राशि पर इस सप्ताह के गोचर और नक्षत्रों का और चंद्रमा का प्रभाव। फिर मिलूंगी इसी तरह साप्ताहिक राशि भविष्य लेकर, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार। Beauty with Astrology का नारा है, पौधे लगाएं, व्यवसाय बढ़ाएं, पॉल्यूशन घटाएं, कुंडली में स्थित बुध की स्थिति को अच्छा करें, पर्यावरण की रक्षा करें, माता पिता, सास ससुर, समाज के बुजुर्गों की सेवा करें ताकि शनि राहु केतु की शांति हो जाए। God bless you, take care and good bye. आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार।